नमस्कार दोस्तों, फ्यूचर नेवेश में आपका स्वागत है आज हम आपके साथ डिसकस करेंगे Max Life Insurance का Smart Term Plan With Return of Premium इस वीडियो में हम कवर करेंगे कि क्या होता है Smart Term Plan With Return of Premium किन सबको ये Plan लेना चाहिए क्या है इस Plan के Benefits कौन-कौन से Premium Paying Option ले सकता है और क्या इसमें Tax Benefit भी मिलता है दोस्तों, अगर अभी तक Future News चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब पटरन को प्रेस करके इस चैनल को सपोर्ट करना ना भूले आजकल आप देखेंगे कि Term Plan के बारे में Awareness बहुत जादा बढ़ गई है इसका सबसे बड़ा कारण है इसका सबसे कम प्रेमियम बाकी Insurance Plans के कमपेरिजन में क्योंकि इसमें Maturity नहीं मिलता इसलिए कई लोग इस Plan को लेने से कत्राते थे इसके लिए Max Life Insurance ने अभी लॉंच किया है Return of Premium वाला आप्शन आईए हम देखते हैं Term Plan with Return of Premium किस तरह काम करता है Mr. Gupta 25 साल के हैं जिन्नोंने 1 करोर रुपीज का Term Insurance Plan with Return of Premium लिया क्योंकि ये Term Insurance Plan with Return of Premium है इस वजह से इनका Annual Premium 25,000 रुपे आया अगले 30 वर्ष तक के लिए अगर इन 30 वर्षों में Mr. Gupta की Untimely Death हो जाती है तो उनकी Family को मिलेगा 1 करोर रुपे अगर Mr. Gupta जीवित रहते हैं 30 साल से जादा तो उनका दिया हुआ सारा Premium वापस हो जाएगा अब देखते हैं कि ये Plan किन लोगों को लेना चाहिए पहला अगर आप सिंगल है और आपके Family Members आप पर Financially Dependent है दूसरा अगर आपके अभी नई शादी हुई है और आपकी Wife Financial Burden पर आ सकती है In case अगर आपकी असमय मृत्य होती है तब तीसरा अगर आपकी शादी हो चुकी है और आपके बच्चे हो तो उनकी Marriage उनकी Educational Expenses सभी आप पर Dependent रहते हैं इस वज़े से इस तरह की Planning अगर आप सही टाइम पर करें तो अपनी Family को Financial Burden से बचा सकते हैं अब देखते हैं क्या-क्या Benefits मलते हैं हमें Return of Premium Plan में पहला यह आपको Tax Saving में या फिर Disability हो अगर आपने Additional Rider ले रखा हो तो दीसरा यह आपकी Family को Protection देदा है किसी भी तरह की Uncertainty से के कारण आपकी Death होने पर यह आपको 85 यर्ज की Age तर Protection दे सकता है इस Plan में आप MWPA Act का भी फाइदा ले सकते हैं यह Section 6 of Married Woman Protection Act 1874 में लिखा गया है कि अगर कोई शादी शुदा व्यक्ति किसी भी तरह का Insurance पर चेस करता है और उसे MWPA Act के Through Register करता है तो कोई और व्यक्ति जो की हो सकता है आपका Parents हो, आपका Friends हो, आपका Relatives हो उनके उपर कोई Right नहीं है Insurance के आए हुए पैसो पर इस Plan में आपको जैसे मैंने बताया कि Tax Benefit भी मिलता है जिसके Through अगर आप Section 80C और Section 1010D के हिसाब से पूरा का पूरा जो Amount आपको Premium में लगा वो पूरी तरह Tax Free रहता है और साथ ही साथ जो Amount आपको Return of Premium पे मिला अगर चाहें तो एक ही Single Pay में पूरा का पूरा Amount लमसम में देखके गहुत सारी सेविंग कर सकते है दूसरा इसमें Regular Pay का Option रहता है जिसमें आप जितनी Term की अवधी चुनते हैं उतनी अवधी तक आप Premium भड़ते रहते हैं जिसकारण से Regular Pay Option सबसे स्तस्ता पड़ता है तीसरा Option Pay Till 60 का होता है क्योंकि आप देखते हैं कि इंडिया में ज्यादातर Retirement Age 60 Years है तो आप तब तक ही Premium दे जब तक आपका Payment आता रहे बलकि आपको इसमें Cover 85 Years की इस तर्ट मिल सकता है चौता Limited Pay Option ये उन लोगों के लिए अच्छा है जो की जल्द से जल्द Premium Paying Option से छुटकारा पाना चाते हैं जिसके कारण अगर वो 5 Pay, 10 Pay या 12 Pay या 15 Pay पे ही अपने सारे Premiums को भर सकते हैं और उसमें भी उनको भरपूर शूट मल जाती है जल्दी Premium देने के कारण Max Life Insurance का Claim Paid Ratio 99.22% हो चुका है Claim Paid Ratio होता क्या है और इसे हम किस तरह से इंटरप्रेट करते हैं ये जानने के लिए आप ये वीडियो डिस्क्रेप्शन पर जरू क्लिक करें आपको पता है कि Max Life Insurance में आपको फ्री ओनलाइन कलसल्टेशन भी मिलता है जहां पर हम आपके साथ पाचीत करके आपके नीट्स को जानते हैं और आपको एडिक्वीट इंशुरेंस कवर सचस करते हैं वो भी आपके होम के कमफर्ट पे बस आपको केवल इतना ही करना है कि आप वोट्सेप में अपना नाम, अपना एज, अपना एन्वल इंकम और अपनी जॉब डिटेल्स को 8770-938-217 पर वोट्सेप करें मुझे उमीद है दोस्तों कि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक बटन को प्रेस करना ना भोले मेरे इस चैनल को सपोर्ट करने के लिए सब्सक्राइब बटन को प्रेस करें ताकि मैं आप तक पहुचा सकूँ इंशुरंस, फाइन्स और इंवेस्मेंट से रिलेटेड और ताजी इंफोर्मेशन कमेंट बॉक्स में मुझे बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा और आपको टर्म प्लान विद रिटर्न आफ प्रेमियम के बारे में अगर कोई डाउट्स हैं तो आप कमेंट बॉक्स में भी पूछ सकते हैं वीडियो को अंतितर देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद जैहन जैभारत